नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने
Samsung A21s
app permission error problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है हमारे जो ऐप है उसके परमिशन पे प्रॉब्लम आ जाते हैं, परमिशन एरर हो जाते हैं। और परमिशन जब भी दोस्तों हमारे एरर होते हैं एप्लीकेशन का तो हमारा जो ऐप है वो काम करना ही बंद कर देते हैं, ठीक है। तो ये बड़ा इशू है। तो आप दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए, जो भी मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा आपको वो फॉलो करना है, प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहला चीज़ उस ऐप को अपडेट करना है, ठीक है। ओके, तो जस्ट फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई एप्लीकेशन हम ले लेते हैं। मान लीजिए आपके स्नैपचैट परमिशन पे एरर आ रहा है, तो आपको वो ऐप सर्च करना है एंड then उस ऐप को यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करके अपडेट कर देना है। जैसे आप उस ऐप को अपडेट करोगे, वेट कीजिए, अपडेट कंप्लीट होने के बाद सेटिंग पर जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, ऐप के अंदर पे जाइए, दोबारा से स्क्रॉल डाउन कीजिए और आपके जो ऐप है उसको फाइंड आउट कीजिए। हमने स्नैपचैट के एग्जांपल यूज़ किया है तो हम उसी को सर्च करेंगे, ठीक है। तो स्नैपचैट पर जाना है, स्टोरेज ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और डेटा को यहाँ पे क्लियर कर देना है ओके करके। जैसे डेटा क्लियर होगा परमिशन पर जाए, सारे परमिशंस अलाउ कर दें। सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद दोस्तों आप जो है अपने डिवाइस को रिस्टार्ट करें, परमिशन को अलाउ कीजिए, चेक कीजिए, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आइए मैं आपको बता देता हूँ परमिशन अलाउ कैसे करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आइए हम जाते हैं दोबारा से स्नैपचैट पर। तो क्लियर डेटा करने के बाद दोस्तों परमिशन के ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। तो कॉल लॉक्स पे जाना है, अलाउ करना है, कैमरा ऑप्शन पे जाना है, अलाउ करना है, ठीक है। इस तरीके से एक एक करके आपको सारे परमिशंस अलाउ कर देना है, बस इतना ही करना है और आपके इशू कम्प्लीटली फिक्स्ड हो जाएगा। बाय एनी चांस अगर आपको दोबारा से प्रॉब्लम आते तो ऐप को री इंस्टॉल कर लीजिएगा, अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल करें, साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर को यहाँ पे अपडेट करें, ठीक है। मोबाइल सॉफ्टवेयर आपका अपडेट होना चाहिए तो दोस्तों आपको कोई भी दिक्कतें नहीं होगा। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.